यूपी के जालौन में एक डिग्री कॉलेज के असिस्टेंट प्रोफेसर ने अज्ञात कारणों के चलते गुरुवार सुबह घर के कमरे में दुपट्टे से फांसी लगाकर जान दे दी। घटना की जानकारी मिलते ही थाने की पुलिस मौके पर पहुंची। पुलिस ने शव को फंदे से उतारकर जांच पड़ताल के बाद पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। जालौन कोतवाली क्षेत्र के सौम्या बघेल शहर के डीवी कॉलेज में मनोविज्ञान विभाग में असिस्टेंट प्रोफेसर के पद पर तैनात थीं। वो शहर के मोहल्ला रामनगर में किराए पर रहा करती थी। गुरुवार सुबह उनका शव फंदे से लटका मिला। पुलिस ने इसकी सूचना परिजनों को दी। असिस्टेंट प्रोफेसर सौम्या अविवाहित थीं। वो 2017 से सौम्या डीवीसी कॉलेज में मनोविज्ञान विभाग में अपनी सेवाएं दे रही थी। वहीं इस मामले में सीओ विजय आनंद ने बताया कि कॉलेज के असिस्टेंट प्रोफेसर की फांसी लगाने की सूचना पर पुलिस मौके पर पहुंची थी। मृतका सौम्या बघेल, जिनकी उम्र 30 वर्ष थी, जो कि अविवाहित थी, प्रथम दृष्टया में पारिवारिक विवाद सामने आया। बॉडी के पास से सुसाइड नोट भी मिला, जिसमें आत्महत्या का आरोप किसी पर नहीं लगाया गया। परिजनों को सूचना दे दी गई है। शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया है।